आरक्षन नहीं तो गटवंदन नहीं और गटवंदन नहीं तो गोट नहीं अभी हम किरी के साथ नहीं है अभी हम अपनी पार्टी के साथ हैं आज का प्रेस कॉंफरेंस का मकसद यही है कि काफी समय से तक्रिमिन पाच्छे मैना से मैं आप लोग से काफी दूर रहा और अपन कार्चकरन जो भी है कि 25 परसो 25 उलाय को पटना में किश्मिडियो हॉल में विरांगना फूलन देविगी का सहाध्य दिवस हम लोग मनाएंगे बड़े पैवाने पे कार्चकरन किया जाएगा और उसी रोज से हमारा एक यात्रा निकलेगा निसाद आरक्षन संकल्प यात्रा जो पूरे बिहार में 3800 जिला में उत्तर परदेश के पुर्वांचल में और जार्खन के कुछ जिला तक्रिबन 80 जिला को हमने चिनित किया है 80 जिला में हमारा यात्रा निकलेगी और 100 दिन का ये यात्रा होगा 25 जुराई से यात्रा निकलेगी और 49 तक लगातार पुरे विहार में यूपी में जहर्खन में तीनो राज में हम लोग अपने अपने लोगों के बीच में जाएंगे अपने आजवाला पी डी कि अधिकार के लिए लगाता ना वाय। हर एक प्दादीकारी हर एक पदादीकारी हर एक काओम में जाएंगे हर घर घर में घुमेंगे अपनी बात को रखेंगे अपनी पाटी को विचार को रखेंगे और हर घर में संकल्प कराया जाएगा कि आप किसके साथ हैं आप अपने आने वाले पीरी के साथ हैं आप आने वाले बच्चे के भविश के साथ हैं आप अपने पार्टी के साथ हैं तो आप संकल्प लिजे कि आने वाले समय में भी पार्टी जो भी निरने लेगा लेने के साथ आपको खरा रहना है तो इसके लेके हम लोग आने वाले समय में चलेंगे अब मजबुती से तीनु राजी में हम लोग काम करेंगे और आप सभी को पता है कि 2024 का चुनाव है और चुनाव तो आप देखी रहें कि किस तरीके से कोई आज असपरस्ट ना कहे दे कि हम कल सरकार बना रहे हैं तो निशित तोर पे और हम लोग का मांग है कि निशात वारक्षन मिले बंगाल में दिली में निशात वारक्षन है बिहार में या उत्तर प्रदेश जार्खन में नहीं आरक्षन तो इसमें हम लोगों ने एक सिलोगन के साथ चलेंगे बिहार उत्त अभी हम किरी के साथ नहीं है अभी हम अपनी पार्टी के साथ है